हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं एमजे। जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये मेरा अनार का पौधा है। अब बहुत दिनों के बाद मैं ये अनार के पौधे की वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि बाय चांस और मे बी मेरा अभी लक चल रहा है इतना कि मेरे यहाँ गिलेरिया अभी नहीं आ रही है। ये मेरे लिए बहुत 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 बड़ी बात है, क्योंकि जैसे कि मेरे अनार के पौधे के ऊपर जैसे ही ये फ्लावर्स रेडी होते हैं और जैसे ही मेरा अनार के पौधे के ऊपर ये फ्रूटिंग्स तैयार होना शुरू हो जाती है, तब मेरे यहाँ गिलेरिया आके इसको काट लेती है, इसको ख़राब कर लेती है। यहाँ पे भी जैसे कि देख रहे हो, यहाँ पे एक अनार लगा हुआ है, यहाँ पे भी जैसे कि देख रहे हो, यहाँ पे भी एक अनार लगा हुआ है और बहुत सारे फ्लावरिंग बर्ड्स ऊपर लगे हुए हैं। तो मैं यही उम्मीद करता हूँ कि मेरे यहाँ अभी गिलेरिया ना आए और मेरे अनार के पौधे के ऊपर मुझे फ्रूटिंग्स मिल सके। मैं फ्रूट प्लांट्स इसलिए नहीं लगाता क्योंकि मेरे यहाँ गिलेरियों का बहुत बड़ा इश्यू है और मैं इसको सॉल्व नहीं कर पाता। तो चलिए अनार के पौधे के ऊपर बात करते हैं कि मैंने ऐसे क्या किया ये प्लांट के ऊपर जिसकी वजह से इसके ऊपर फ्रूट्स आना शुरू हो चुके हैं, इतने सारे फ्लावरिंग बर्ड्स होना शुरू हो चुके हैं। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे बिल्कुल मैं ही नहीं, लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ पे आपके साथ बिल्कुल भी नहीं छुपाना चाहता कि मेरे यहाँ भी Flower Drop होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे Flower Drop हुए हैं। तो अनार का पौधा अगर आप लगाते हो तो एक चीज़ आप गांठ बांध लीजिए कि आपका अनार का पौधा Flower Drop करने ही वाला है। ये चीज़ आप गांठ मान लीजिए। आप कुछ भी कर लीजिए, सपोज़ अगर आपके यहाँ सौ अनार के फ्लावर्स खिले हुए हैं, सौ में से बीस से पच्चीस आपके फ्लावर्स गिरने ही वाले हैं। तो ये एक चीज़ नॉर्मल है मेरे हिसाब से ये प्लांट के पीछे, तो ज़्यादा आप इसके पीछे काम मत करिए। अब जैसे कि ये जो अनार के पौधे के ऊपर मैंने अभी तक कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं डाला, not a single fertiliser, even मैंने इसके अंदर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी नहीं डाला, केमिकल फर्टिलाइज़र भी नहीं डाला, कुछ भी नहीं डाला। ये प्लांट लगा हुआ है मिट्टी के अंदर और ये प्लांट को मैंने रिपोर्ट भी नहीं किया है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि अनार के पौधे को आप रूट प्रूनिंग मत करिए अगर आप अपने अनार के पौधे को अगर आपने पॉट के अंदर लगाया हुआ है तो रूट प्रूनिंग करोगे तो बाद में आपका प्लांट रूट्स डेवलप करने में लग जाएगा, वो फ्लावरिंग्स पे ध्यान नहीं देगा। तो रूट प्रूनिंग मत करिए, हो सके तो इसको बड़ा गमला दे दीजिए अगर आपको रिपोर्ट ही करना है। अगर आपको लगता है इसके रूट्स मिट्टी से बाहर आ चुके हैं और गमले से बाहर निकल रहे हैं तो बाद में ये प्लांट को आप रिपोर्ट कर लीजिए और इसको एक बड़ा गमला दे दीजिए ताकि वो और ज़्यादा रूट्स डेवलप कर सके। जितने ज़्यादा ये रूट्स डेवलप करेगा उतने ही ज़्यादा ये फ्लावरिंग्स और फ्रूटिंग्स भी आपको अच्छी तरह दे पाएगा। तो ये एक चीज़ है जो आपको पहले देखनी है।
ताकि आप अपने अनार के पौधे के ऊपर मैक्सिमम फ्लावर्स ले सकें। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ वो है काउडंग कॉम्पोस्ट, वर्मी कॉम्पोस्ट। इसका यूज़ अनार के पौधे के अंदर ज़्यादा मत करिए। देखिए, मैंने ये इसलिए बोला है आ, क्योंकि ये जो फर्टिलाइज़र है काउडंग कॉम्पोस्ट, वर्मी कॉम्पोस्ट, ये फर्टिलाइज़र बेसिकली ये नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइज़र है। इसके अंदर बहुत सारे ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है जो सॉइल के अंदर प्लांट को ऑब्वियसली न्यूट्रिएंट्स पहुंचाएंगे, लेकिन सबसे बड़ा जो इसके अंदर एक प्लस पॉइंट है कि वो नाइट्रोजन प्लांट को ज़्यादा प्रोवाइड करेगा। जितने ज़्यादा नाइट्रोजन प्लांट को प्रोवाइड करेगा, प्लांट अपने रूट्स में ज़्यादा यूटिलाइज़ करेगा, उसके लीव्स वगैरह में ज़्यादा यूटिलाइज़ करेगा, लेकिन फ्लावर्स उसके सामने आपको कम मिलेंगे। ये जो मैं फर्टिलाइज़र बोल रहा हूँ ये खास करके आपके यहाँ ये ऐसे बड़े डेवलप प्लांट्स के लिए ही बोल रहा हूँ कि अगर आपका अनार का पौधा कुछ ऐसे डेवलप हो चुका है तो कॉम्पोस्ट मत डालिए, कोई भी कॉम्पोस्ट हो उसको मत डालिए। तो फर्टिलाइज़र कौन सा डालना है? देखिए, फर्टिलाइज़र में जितना हो सके नॉमिनल आप फर्टिलाइज़र दीजिए ये प्लांट को, लेकिन अगर आप फर्टिलाइज़र में डालना ही चाहते हो तो बाद में आप इसके अंदर Organic Potash डाल सकते हो, क्योंकि ये फ्रूट वाला प्लांट है, इसको मैं ऑर्गेनिक तरीके से ही ट्रीट करूंगा। और जो रिजल्ट मैं देख रहा हूं, मुझे नहीं लग रहा कि इसको केमिकल फर्टिलाइज़र्स की ज़्यादा ज़रूरत है, तो मैं इसके अंदर केमिकल फर्टिलाइज़र्स इस बार बिल्कुल भी नहीं दूंगा। अराउंड एक साल हो गया ये प्लांट को मैंने कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया। ये प्लांट अपने आप ही ये गमले के अंदर हो रहा है। मैंने इसके पीछे काम करना छोड़ दिया था क्योंकि गिलेरियो का बहुत बड़ा इश्यू था मेरे यहाँ, इसलिए मैंने ये प्लांट के पीछे काम करना ही छोड़ दिया था। लेकिन अभी जैसे कि इसकी सीज़न शुरू हो चुकी है, तो सीज़न शुरू होने से पहले मैंने एक बार ये प्लांट के ऊपर प्रूनिंग की थी। ये चीज़ आप अभी कर सकते हो। प्रूनिंग अगर आप एक बार कर लोगे तो बहुत सारी नई ब्रांचेस निकलेगी। ये जितने भी फ्रूटिंग्स वगैरह आप देख रहे हो, ये जितने भी फ्लावरिंग्स वगैरह आप देख रहे हो, ये सारी नई ब्रांचेस के ऊपर निकले हैं। तो अनार के पौधे या तो कोई भी दूसरे जो फ्रूट्स वाले पौधे होते हैं उसको सीज़न से पहले प्रूनिंग कर लीजिए। प्रूनिंग करने से इसके ऊपर नई ब्रांचेस होगी और वो नई ब्रांचेस ही आपको फ्लावरिंग्स और फ्रूटिंग्स में कन्वर्ट होगी। तो जैसे कि फ्रेंड्स, मैंने इसकी जितनी भी ब्रांचेस थी, ये ब्रांचेस को मैंने 50-50% कट कर दिया था। जैसे कि देख रहे हो, मैंने 50% कट कर दिया था, वहाँ पे दूसरी 4-5 ब्रांच निकल चुकी है और वहाँ पे फ्लावरिंग्स निकलना शुरू हो चुके हैं। यहाँ पे जैसे कि देख रहे हो, मैंने यहाँ पे कटिंग की थी और दूसरी नई ब्रांचेस निकल चुकी है और वो ब्रांचेस के ऊपर अभी फ्लावरिंग्स होना शुरू हो चुकी है। अब जैसे कि आप प्रूनिंग करते हो, प्रूनिंग के कितने दिन बाद आपके प्लांट के ऊपर ऐसा रिजल्ट देखने को मिलेगा, तो कम से कम 45 टू 50 डेज़ का आप एस्टिमेट रखिए। टेम्परेचर क्या होना चाहिए? टेम्परेचर आपके यहाँ 28 से 30 डिग्री के आसपास दिन का टेम्परेचर होना चाहिए, रात का टेम्परेचर 19-20 डिग्री के आसपास होना चाहिए। तब अगर आप अपने प्लांट के ऊपर प्रूनिंग करोगे तो बाद में आपके अनार के पौधे के ऊपर आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। प्रूनिंग के बाद प्लांट का ध्यान रखिए, उसके ऊपर शावरिंग वगैरह करिए और प्लांट को, प्लांट की जो मिट्टी है उसको हल्का सा मॉइस्ट रखिए। धूप अच्छी तरह इसको देनी चाहिए। जैसे कि ये जो देख रहे हैं, ये प्लांट के ऊपर कम से कम सेवन टू एट आवर्स जितनी सनलाइट इसको मिल रही है, तो सनलाइट इसको जितनी ज़्यादा हो सके उतनी प्रोवाइड कीजिए।
एयर, वाटर और सनलाइट, ये एक ऐसे फर्टिलाइज़र्स है जो बिना कोई भी फर्टिलाइज़र के आपके प्लांट के ऊपर रिजल्ट ला देंगे। तो ये तीन फर्टिलाइज़र के दम पे ही, यानी कि सनलाइट, एयर और वाटर, ये तीन फर्टिलाइज़र के दम पे ही मैंने अपने अनार के पौधे के ऊपर इतने सारे फ्रूटिंग्स में देख रहा हूँ। तो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जितना ज़्यादा कॉम्पोस्ट वगैरह आप डालोगे, ये प्लांट उतने ही ज़्यादा पत्ते निकालेगा, फ्रूटिंग्स नहीं डालेगा। डालना हो तो आप Organic Potash डाल सकते हो। Organic Potash से आपके प्लांट के ऊपर जो पोटेशियम की जो रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि अनार के पौधे को पोटेशियम की रिक्वायरमेंट सबसे ज़्यादा होती है, तो आप पोटेशियम इसको ऑर्गेनिकली प्रोवाइड कर सकते हो। Organic Potash कहाँ से लेना है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। Organic Potash आप पाँच ग्राम जितना डाल सकते हो, चार ग्राम से पाँच ग्राम जितना आप Organic Potash डाल सकते हो ये एक प्लांट के अंदर, वो भी पंद्रह दिन में एक बार। और जैसे कि ये बड़ा प्लांट है इसलिए मैंने चार से पाँच ग्राम बताया, लेकिन अगर आपका अनार प्लांट, अनार, अनार का प्लांट छोटा प्लांट है, अभी अभी आप नर्सरी से लाए हो, तो उसके अंदर अभी Organic Potash मत डालिए, उसके अंदर आपको डालना होगा कॉम्पोस्ट। जी हाँ फ्रेंड्स, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिए कि आपके पुराने पुराने प्लांट में फर्टिलाइज़र का शेड्यूल थोड़ा सा अलग होगा, नए प्लांट में फर्टिलाइज़र का शेड्यूल थोड़ा सा अलग होगा। नए प्लांट में आपको कॉम्पोस्ट डालना है, आप compost, vermi compost, cow dung compost, kitchen waste compost, जो भी आपके पास कॉम्पोस्ट अवेलेबल हो वो मिट्टी के अंदर मिक्स कर लीजिए। वीकली वीकली बेसिस पे आप इसको काउडंग लिक्विड प्रोवाइड कीजिए। ये हिसाब से नए जो अनार के पौधे को आप तैयार कर सकते हो, क्योंकि तब उसको नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी। वो नाइट्रोजन आपके प्लांट के रूट सिस्टम को डेवलप करने में हेल्प करेगा, ब्रांचेस को डेवलप करने में हेल्प करेगा और पत्ते को डेवलप करने में हेल्प करेगा। तो कम से कम आपको ये प्लांट की सेवा अराउंड एक साल तक करनी होगी, यानी कि ये जो फर्टिलाइज़र मैंने बताया वो अराउंड एक साल तक आपको कंटिन्यू रखने होंगे। एक साल के बाद आपका प्लांट एक मैच्योर प्लांट बन जाएगा, बहुत सारे ब्रांचेस वगैरह निकलना शुरू हो जाएंगे। उसके बाद जो सीज़न आएगी, यानी कि नेक्स्ट ईयर से आप अपने प्लांट के ऊपर से फ्रूटिंग्स लेना शुरू कर लेंगे। अब यहाँ पे एक दूसरी चीज़ भी ध्यान रखिए कि अगर आप नर्सरी से लाते हो प्लांट तो बहुत छोटा प्लांट भी मत लाइए और बहुत बड़ा प्लांट भी मत लाइए, एक मीडियम साइज़ का प्लांट लाइए, यानी कि बहुत छोटा भी ना हो, बहुत बड़ा भी ना हो। देखिए छोटे का तो आप समझ जाओगे कि छोटा क्यों मैं मना कर रहा हूँ, क्योंकि उसको टाइम लगेगा फ्रूट्स पे आने में। लेकिन फ्रेंड्स मैं बड़े प्लांट की मना इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि नर्सरी में जो हिसाब से प्लांट को ट्रीटमेंट दी जाती है, प्लांट को केमिकल फर्टिलाइज़र्स दिए जाते हैं, ये प्लांट की आदत बन चुकी होगी कि उसको केमिकल फर्टिलाइज़र्स देगा तभी ये फ्लावरिंग्स या फ्रूटिंग्स देगा, तो वो आदत यहाँ घर पे आके उसको नहीं मिलेगी। यानी कि आप ऑर्गेनिकली उसको ट्रीट करोगे तो प्लांट ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स तुरंत नहीं एक्सेप्ट करेगा, तो उसके लिए भी वो वक्त लेगा, अराउंड दो से तीन साल आपके यहाँ लग जाएंगे इसको फ्रूटिंग्स देने में। तो ये चीज़ भी ध्यान रखिए कि अगर आप नर्सरी से ही अनार के पौधे को लाते हो तो प्लीज़ आप मीडियम साइज़ का पौधा लाइए। मीडियम साइज़ का पौधा एक डेढ़ साल के बाद आपको फ्लावरिंग्स और फ्रूटिंग्स देना शुरू कर लेगा।
तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो अनार के पौधे से रिलेटेड है, जो अभी मैंने आपके साथ शेयर की। और अनार के पौधे के ऊपर ऐसे फ्रूट्स देख के मुझे बहुत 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 खुशी हो रही है, क्योंकि गिलहरियों ने इस बार कुछ भी डैमेज नहीं किया है। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी गार्डनिंग।